नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में आपका पुनः स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही यूट्यूब के पसंदीदा चैनल GO vlogs पे। हमारे चैनल में रियल हथेलियों का ही विश्लेषण किया जाता है और मैं इस प्रकार से हथेली का विश्लेषण करता हूँ, समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर आप इस विद्या में दक्ष नहीं भी हैं, हथेली देखना नहीं भी जानते हैं, तो भी अगर आप इन वीडियो को देखते हैं तो 90% आप हथेली देखना जान जाएँगे, उसका फलादेश निकालना जान जाएँगे। और क्यों हथेलियों में रेखाएँ आती हैं, किस प्रकार से चिन्ह बनते हैं, क्यों बनते हैं और उसका परिणाम क्या सामने आता है, इसको आप अपने दैनिक जीवन में प्रैक्टिकल रूप से देख सकते हैं, परख सकते हैं और उसको उस तराजू के पलड़े में तोल भी सकते हैं। तो वीडियो अंत तक देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक करिएगा, अपने जानने वालों को, अपने मित्रों को शेयर कर लेगा। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जब ये वीडियो चल रही है इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आप उस वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में घंटे का आइकन होगा, बेल का आइकन होगा, उसको भी दबा दीजिएगा। सबसे पहले इसी प्रकार के रियल और महत्वपूर्ण विश्लेषण देखने के लिए। आप पुरुष जातक हैं और आपकी हथेली हमारे सामने है। हथेली में अगर हम देखें आपका अंगूठा, और अंगूठे में देखिएगा एक विशिष्ट प्रकार की लकीर, ये प्रथम पोरवा होता है और ये सेकंड पोरवा होता है, ठीक है ना। दो पोरवे ही होते हैं हथेली के। और ये जो थर्ड पोरवा होता है ये शुक्र पर्वत से प्रभावित होता है। तो यहाँ पे देखेंगे आप तो प्रथम पोरवे पे एक आड़ी रेखा है, सुंदर और बढ़िया वर्टिकल लाइन है यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये इस बात का द्योतक है, आपके बारे में स्पष्ट बता रहा है कि आप साहसी हैं, आप कार्य कुशलता के गुण हैं आपके अंदर, आप कार्य कुशल हैं, मानी आपके अंदर साहस भी है, आपके अंदर कार्य कुशलता भी है, स्पष्ट तरीके से बता रहा है। दूसरी बात, इस चीज को वेरीफाई कर रही है आपकी कौन सी उंगली, गुरु की उंगली, जुपिटर माउंट है ये। और इस पे जो उंगली है देखिएगा ये इस तरह से झुक रही है, ठीक है ना। और झुक रही है तो क्या बता रही है कि निश्चित रूप से धार्मिक भावनाएँ आपके अंदर बड़ी मात्रा में रहेंगी। अपने ईश्वर के प्रति, अपने आराध्य के प्रति समर्पण भी रहेगा। अपनी अधिष्ठात्री के प्रति जो है कहीं ना कहीं आपका दृढ़ विश्वास बना रहेगा, चाहे कैसी भी परिस्थितियाँ हों। दूसरी बात, इसका सही अनुपात में खड़ा होना यह बताता है कि आपके अंदर कार्यकुशलता के गुण हैं, आप कार्यकुशल हैं, व्यवहारिक हैं। ये इस बात की ओर जो है इशारा करता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब देखिएगा, यहाँ पे देखते हैं तो हथेली का जो आकार बन रहा है ये पूरी तरह से आयताकार है, स्पष्ट तरीके से। ये स्पष्ट बता रहा है कि आपका जो करियर रहने वाला है उसमें जिसमें बोलने से ज़्यादा काम चलता हो या दिमाग से काम करने से, मस्तिष्क से काम करने से ज़्यादा काम चलता हो, ऐसे करियर में आप ज़्यादा तरक्की पाएंगे, ज़्यादा कामयाबी आपको हासिल होगी। स्पष्ट तरीके से बता रहा है। और देखिएगा यहाँ पे ये यहाँ से एक रेखा जा रही है, धीरे धीरे आगे बढ़ रही है और ये आपकी करियर और धन की लकीर है। करियर और धन की लकीर, ये लकीर बता रही है कि 45वें वर्ष से ये जो अभी आपका फोर्टी फाइव ईयर चल रहा है ना, इस वर्ष से भाग्योदय आपका हो रहा है। मई मई जून तक जो है आपको इसके परिणाम सामने आने बैठ जाएंगे। अगर नौकरी में कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं तो मई जून का जो समय है आपके लिए अच्छे ऑफर ला के आ रहा है। आपके लिए कोई जो है उन्नति के ऑफर लाते हुए ये दिखाई दे रहा है। बहुत बड़ा परिवर्तन दिखाई दे रहा है, जबरदस्त परिवर्तन जिसे कहते हैं। लेकिन आप दुविधा में फंसे हुए हैं। ये दुविधा भी दे रहा है कि यार करूं का न करूं, ये ठीक है कि वो ठीक है। थोड़ा सा तो लिए मन बना लीजिएगा, बड़ा परिवर्तन है और बहुत अच्छा परिवर्तन है। और ये शुक्र देखो नीचे की तरफ झुक रहा है, यात्राओं को बता रहा है। मस्तिष्क रेखा देखो चंद्रमा की ओर आ रहा है, माने कहीं ना कहीं बाहर के भी योग दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है विदेश में जो है बहुत बड़ी नौकरी आपको हाथ लग जाए, या इंडिया में भी करना चाहें, लेकिन कहीं ना कहीं वो नौकरी ट्रेवल वाली भी हो सकती है। वैसे तो मस्तिष्क से कार्य करने वाला है, लेकिन देखो मिडिल फिंगर क्या बता रही है आपकी, सूर्य की तरफ झुक रहा है, मन में एकाग्रता की, फोकस की थोड़ा कमी है।
और जो आप सोच रहे हैं सरलता से हो जाए, थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद चीज़ों में सफलता मिलेगी। कई बार थोड़ा दौड़ा धूपी का काम भी बढ़ने वाला है। इस प्रकार की चीज़ों को भी ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है। लेकिन आपके अंदर साहस है, कार्यकुशलता है, तो चीज़ों की कोई जो है चिंता की बात नहीं है। अब यहाँ पे देखेंगे एक लाइन ये भी आ रही है, दो तरफा फायदा जीवन में दिखाई दे रहा है और आपके अंदर ऐसी नॉलेज है, मनी अपने कामों में बेसिक नॉलेज ऐसी है कि उसकी आप जो है लोग पूछ पूछ के काम करेंगे, तो आपके अंदर सब कुछ है। बहुत सुंदर स्थिति है, आप करिएगा। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जो है इस प्रकार की लकीरें हैं और चतुष्कोण यहाँ पे बन रहा है, त्रिकोण यहाँ पे बन रहा है, चतुष्कोण यहाँ पे बन रहा है। ये आपके साहस को दिखाता है, आपके पराक्रम को दिखाता है, आपके निर्णय लेने की ताकत में वृद्धि करता है। और किसी से मिलेंगे तो वो भी अच्छा फील करेगा आपसे मिलके। ऐसी किरणों को आपके अंदर संजोए रखता है कि जैसे आप किसी से मिलते हैं ऐसी किरणें प्रोवाइड हो जाती हैं, उस टाइम छूट जाती हैं कि दूसरा व्यक्ति भी थोड़ा कॉन्फिडेंस उसका बढ़ जाता है, वो भी अच्छा फील करता है और आपका जो स्वतः ही प्रभाव है उस व्यक्ति पे पड़ना शुरू हो जाता है। ये चीज़ अब डेवलप होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन इसका डेवलपमेंट का ज़्यादा फायदा आपको अगले वर्ष से होगा। अभी ये उस रूप में नहीं है, अगले साल से, ठीक एक साल के बाद से ऐसा व्यक्तित्व तो आपका जबरदस्त रूप में दिखाई दे रहा है। अब देखो इसमें जो है दो चतुष्कोण हैं। चतुष्कोण का मतलब जानते हैं आप, जो जिस क्षेत्र में होता है उसके अनुसार फल देता है। ये भूमि का मालिक है, पराक्रम का मालिक है, आपकी बुद्धि चातुर्य का मालिक है। इसका मतलब क्या है कि मल्टीपल प्रॉपर्टी का जीवन में आपको लाभ होने वाला है। आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने वाला है। जीवन में भगवान की भी बहुत बड़ी कृपा आपके ऊपर है, उस परमात्मा की बहुत बड़ी कृपा आपके ऊपर है, ये साक्षात आपको अनुभव होने वाला है। आपके अंदर बहुत अच्छी प्रतिभा है, आप तीव्र बुद्धि के मालिक हैं, आपके अंदर सोचने की, समझने की जो क्षमता है, जो पावर है, वो अच्छी क्वालिटी की है और धीरे धीरे आपका व्यक्तित्व इस ओर जा रहा है, ऐसा उभर कर आ रहा है, अंकुरित हो गया है कि एक बार यदि कोई आप निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखने वाले हैं। और धीरे धीरे जो आपका व्यक्तित्व है वो प्रभावशाली रहने वाला है। ये इस चीज की ओर जो है आपको ले जा रहा है। ये शानदार स्थिति में है, लेकिन अभी वर्तमान में थोड़ा सा कभी-कभी उलझन दे रहा है, कंफ्यूजन की स्थिति दे रहा है और आपकी निर्णय लेने की जो पावर है उसको हल्की छीण कर रहा है, दुविधा में डाल रहा है। अभी आप दुविधा में सही से निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। कई बार कई बार मौके आपके पास चल के आ रहे हैं, लेकिन जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना उसको हल्का हिला रहा है ये। तो क्या करना आपको, एक दिव्य सूर्य क्रिया है, उसमें मैं मंगल का उपाय दे दूँगा, उसको पुष्ट करेगा, बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे। ठीक है, अब देखिएगा आपका उच्च मंगल ये अच्छी श्रेणी का है, यहाँ पे निश्चित रूप से पराक्रम बहुत शानदार रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा और कैसी भी जीवन में परिस्थितियाँ आ जाए डट कर मुकाबला करेंगे, परिस्थितियों से भागेंगे नहीं, उसका सॉल्यूशन ढूंढेंगे, ये दिखाई दे रहा है। लेकिन देखिएगा धीरे धीरे अगर ये जो लाइन है अगर मंगल से जाती है और हृदय रेखा पे मिलती है और जैसा बृहस्पति शनि की तरफ देख रहा है, तो थोड़ा सा दाम्पत्य जीवन का ध्यान रखना होगा, क्योंकि ये शुक्र भी उठ रहा है धीरे धीरे। ऐसे में दाम्पत्य जीवन का जो पूरा सुख है उसके भोग करने में कठिनाइयां पैदा होती हैं, चाहे परिस्थिति कोई भी हो, तालमेल की कमी हो जाती है, कई बार जो है वैचारिक मतभेदता सामने आती है, कई बार जो है चाहे आपका स्वास्थ्य हो चाहे उनका स्वास्थ्य हो, उस लायक नहीं रहता है कि जो है पूरा आनंद लिया जाए, उसका पूरा सुख मिले। कई बार जो है कार्य के सिलसिले में व्यस्तता इतनी बढ़ जाती है कि दूरी बन जाती है। कारण कुछ भी हो लेकिन चीजें होती हैं। तो इसको ठीक करने के लिए मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसमें मंगल का उपाय दे रहा हूँ, वो करिएगा, चीजें अपनी आप सॉल्व होंगी। स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब देखिएगा एक एक करके आपकी चीजों को बताते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो करियर और धन की रेखा इस तरह से बढ़ रही है कि ऐसी स्थिति आने वाली है अगर आप थोड़ा सा जो है अपने को परिवर्तन की ओर ले जाएँ तो ऐसी स्थिति भी आने वाली है कि प्रत्येक दिन हो सकता है आपके पास धन आ जाए, प्रत्येक दिन, या प्रत्येक दिन नहीं आता है तो मंथली में अर्निंग इस प्रकार से हो जाए जिसकी आपको आशा कम थी, लेकिन मन में उम्मीद थी कि एक दिन इस स्तर पे पहुंचूँगा, तो ये समय आ गया है। और मंगल के कारण देखा जाए तो एक साल के बाद उसमें जबरदस्त वृद्धि हो रही है, तो अर्निंग आपकी बेहद शानदार।
आपको अपने मनपसंद वाहन का सुख, अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख मिलने वाला है। और साइड व्यापार भी शुरू करेंगे तो उसका भी सुख मिलेगा, लेकिन पार्टनरशिप में बहुत बड़ा नुकसान। पार्टनरशिप नहीं, धन हानि, व्यापार में नुकसान, ये दिखाई दे रहा है। मतलब छह महीने साल भर बाद आप देखेंगे तो स्टेबिलिटी पूरी तरह से दिखाई दे रही है, जिसे कहते हैं अस्थायित्व। ये स्पष्ट दिख रहा है। हाँ, एक चीज ध्यान रखना, ये यहाँ पे इस प्रकार से दिख रहा है। प्रगति तो बहुत करेंगे आप, लेकिन महिलाओं से उलझना नहीं है, या कुछ ऐसी स्थिति आ सकती है कि मनी जो होते हैं ना बिल्कुल आकर्षण करके और फिर बाद में ब्लैकमेल की स्थिति। महिला के कारण जो है अगर संभले नहीं तो महिला के कारण लांछन भी लगेगा। इसको ठीक कैसे किया जाए? आपको लक्ष्मी की पूजा करनी है, क्योंकि लक्ष्मी आपके पास बहुत ज़्यादा है, ज़बरदस्त लक्ष्मी आने वाला है। और जब लक्ष्मी बहुत ज़्यादा आ जाती है ना तो ग्लैमर को बहुत ज़्यादा दे देती है, और ऐसा ग्लैमर देते हैं कभी-कभी व्यक्ति उसमें फिसल जाता है और फिर जो है लांछन लग जाता है। रेखा है, जरूरी नहीं होगा, ये कहता है कि संभल के रहना है आपको, केवल ये इंगित करता है, बाकी कुछ नहीं। और देखेगा जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वैसे वैसे चिन्ह और भी मजबूत स्थिति में आ रहे हैं। अगर आप देखें तो जहां यात्रा धर्म अध्यात्म में दिखा रहा है, वहां जो है प्रॉपर्टी भी गेन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये बड़ी सुंदर और अच्छी चीजें यहाँ पे दिख रही है। हाँ, लापरवाही के गुणों से भी आपको बच के रहना है। लापरवाही के गुण हावी हो सकते हैं, तो इससे आपको थोड़ा बच के रहना है। हृदय की लकीर को अगर हम देखते हैं तो ये इस प्रकार से इस उंगली और इस उंगली के बीच में जा रही है। इस पे देवगुरु बृहस्पति का शनि का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है। जीवन काल में महत्वाकांक्षा बढ़ने वाली है, एक अच्छी क्वालिटी की महत्वाकांक्षा आपके अंदर घर कर रही है। आपके अंदर एक पॉजिटिव थिंकिंग, पॉजिटिव सोच हावी होती हुई दिखाई दे रही है, जो आपको पुश कर रही है कि आप बहुत आगे बढ़ जाए।
गुरु का प्रभाव पड़ रहा है, गुरु गुरु होता है, जिसके कारण आपकी मन की इच्छा भी ये प्रबल रूप ले रही है और ये स्पष्ट बता रही है कि आपकी इच्छा इस टाइम जो है एक टॉप लेवल तक पहुँचने की हो रही है। और शनि जो कर्म को देखता है, इसका प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए अब आपके मन में आने बैठ गया है, यार कितनी भी मेहनत करनी पड़े हम करेंगे, कोई जुगाड़ लगाना पड़े लगाएँगे, कोई हथकंडा भी इस्तेमाल करना पड़े पीछे नहीं रहेंगे। एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए आप करेंगे, ऐसी महत्वाकांक्षाएँ जन्म ले रही है। अब यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, यहाँ पे इस प्रकार का जो है एक चिन्ह बन रहा है इस पे, और गुरु का और शनि का दोनों का प्रभाव पड़ रहा है। एक तो जैसे जैसे आपका समय बढ़ रहा है अनुशासन प्रिय होंगे, ये बताई दिखाई दे रहा है। न्यायोचित व्यवस्था करने वाला व्यक्तित्व दिख रहा है और रहस्यमयी विद्याओं की तरफ भी आपका नॉलेज बढ़ेगा, आकर्षण बढ़ेगा और एक साइंटिफिकल तरीके से आप इस चीज को पकड़ पाएँगे, यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। और वास्तव में भगवान की बहुत बड़ी कृपा आपके ऊपर है, हनुमान जी की बड़ी साक्षात कृपा है। आप अगर कुछ करें न करें और चीज अलग रख दो, लेकिन वैज्ञानिक तरीके से हनुमान चालीस को पाठ न करिएगा, उसको समझिएगा, उस पर रिसर्च कीजिएगा और जो पंक्ति आपके दिमाग में वैज्ञानिक तरीके से घुस जाती है उसको आप जो है आत्मसात कर लेते हैं, तो उस पंक्ति का आप पाठ करिएगा, तब देखिएगा आप कहाँ हैं और कहाँ आने वाले समय पे कहाँ हैं, तब आप मुझे फोन कर सकते हैं। लेकिन एक काम जरूर कर लीजिएगा, हनुमान चालीसा उठाइएगा और उसमें वैज्ञानिक तरीके से एक एक शब्द को समझने की कोशिश करिएगा और उसका रिसर्च जान लीजिएगा वास्तव में क्या है और क्यों है, कैसे है, किस वजह से है, और तब उसको परखिएगा। और फिर एक पंक्ति जो आपके दिमाग में बैठ जाए, एक पंक्ति हो, पूरी चालीसा हो, उसका पाठ करिएगा। और फिर जब वो स्तर आ जाएगा आपके पास, बहुत दूर नहीं है वो स्तर आ जाएगा, फिर देखिएगा, फिर फोन करिएगा कि कहाँ पे हैं आप, किस स्थिति में पहुँच गए हैं और क्या आपको मिल गया है। मैं नहीं बताऊँगा, ये आपका समय अपने आप बताएगा। और वो हनुमान चालीसा का वो पार्ट जो आप आत्मसात करते हैं, जो परख के आप जो है अपने अंदर भिगो लेते हैं, अपने दिमाग में बसा लेते हैं, उस चीज़ का फल देखेगा क्या है। अपने काम को करते रहिएगा, लेकिन बहुत आपको कोई उपाय नहीं दे रहा हूं मैं, एक क्रियाएँ दे रहा हूँ, दो, बाकी उपाय नहीं दूँगा आपको। आप हनुमान चालीसा के ऊपर रिसर्च करिएगा एक वैज्ञानिक तरीके से, प्रैक्टिकल तरीके से। धार्मिकता को अलग रखिएगा, पूजा पाठ पद्धति को अलग रख लीजिएगा, लेकिन इसको समझिएगा एक एक वाक्य इसका, हिंदी में हो, संस्कृत में हो या अंग्रेजी में हो, जो भाषा में आपको अच्छा लगता है उस भाषा में आप इसको समझिएगा और फिर देखिएगा। ये गारंटी देता हूं, मेरे से लाख गुना ज़्यादा ज्ञान आपको आएगा। मैं आपसे हार सकता हूं, ये बात है, आपके अंदर है ये ईश्वरीय शक्ति साक्षात रूप में अगर किसी के अंदर है, दैवीय पावर है, तो वह आपके अंदर है और हनुमान जी की है। और कृपा किसकी बनी हुई है? महादेव की। कैसे हैं देखिएगा। आपके इष्ट देव कौन है? आपके इष्ट देव हैं भगवान शंकर, लेकिन आपको किसकी पूजा करनी है? हनुमान जी की। अब क्यों करनी है, कैसे करनी है, ये विवाद में नहीं चले। अब देखिएगा, हृदय रेखा इस तरह से है, मस्तिष्क रेखा इस तरह से है, जीवन की रेखा इस तरह से है, करियर और धन की रेखा इस तरह से शानदार एम का अक्षर बन रहा है। ठीक, एम का अक्षर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आपके जो पंच तत्व हैं, जिन्हें पंचभूत कहते हैं, फाइव एलिमेंट जिससे आपका शरीर बना है, आपके शरीर के जो सातों चक्र हैं, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियाँ हैं, पांच कर्म की इंद्रियाँ हैं, उनके अनुसार देखा जाए तो आपकी जो इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर हैं। आपकी जो अधिष्ठात्री देवी हैं वो पार्वती का कोई रूप है। किसी की भी पूजा करें, अगर आप समर्पण रखते हैं मन से, तो निश्चित रूप से दिव्यता और भव्यता को आप प्राप्त करने वाले हैं। मस्तिष्क रेखा देखें, पूरी तरह से झुक रखी है और पूरी कहाँ पे आ रही है? चंद्रमा पे। क्रिएटिव व्यक्तित्व है, लंबी और हवाई यात्राओं का मौका जीवन में है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, लेकिन वर्तमान में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। ज़्यादातर हर समय ज़्यादातर आप कल्पनाओं में रहते हैं। मन भी थोड़ा एकाग्रचित कम हो पा रहा है, लेकिन ये बता रहा है कि श्रेष्ठ सफलता जिसे कहते हैं वो आप हासिल करने वाले हैं। ये उससे पहले का तूफान है जीवन में, जो वैसी चीज़ों को सब हवा में उड़ा रहा है और जो तत्व की चीज़ें हैं वो नीचे धरातल पे समा रही हैं, जो आपको श्रेष्ठ सफलता दिलवाएगी। लेकिन आपका मन भी बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में डूबा रहेगा और जब जब बृहस्पति जीवन में थोड़ा सामान्य स्थिति में आएगा, चिंतातुर स्वभाव भी रहेगा। ये चीज़ें रहेंगी।
जीवन की रेखा पूरी तरह से पीछे की ओर। जीवन में एक बार अगर प्रगति करने बैठ जाएँगे तो ज़्यादातर अस्थायित्व की ओर जाते जाएँगे और आपका विस्तार बनता जाएगा। परिवार के प्रति भी समर्पण की भावना बढ़ती जाएगी, स्पष्ट बता रहा है ये। अब यहाँ पे अगर हम देखें, ये धार्मिक भावनाओं को बता रहा है। थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद सफलता की स्थिति दिखाई दे रही है। यहाँ पे देखें और दोनों को देखें तो धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान बहुत जरूरी हो गया जीवन के लिए और जीवन का अभी मात्र लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। ये उंगली सीधी खड़ी है, इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही है, ये बहुत श्रेष्ठ है। आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी रहने वाली है। जीवन में जो व्यापारिक बुद्धि है वो भी बड़ी तीव्र रहने वाली है। कहाँ पे कैसे बोलना है, किस प्रकार से बोलना है, किसके सामने कौन सी बात रखनी, इसके लिए बहुत अच्छा है। उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, अच्छी सफलता को दिलाने वाला ये दिखाई दे रहा है। अंगूठा एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व दे रहा है और उसके लिए जो है प्रयास भी दे रहा है। शुक्र का पर्वत थोड़ा ज़्यादा उठ गया है तो किसी चीज़ को लेकर कुछ ज़्यादा सोच भी रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी कभी-कभी लगता है कि अभाव की स्थिति है, पूर्णता नहीं आई है। और लाख प्रयास करने पर भी सारे साधन होने के बावजूद भी जो वास्तविक सुख है उसमें कमी नजर आ रही है। चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख है, चाहे वो पारिवारिक सुख है, चाहे वो सांसारिक सुख है, चाहे वो तन का सुख है, चाहे मन का सुख है, इसमें कहीं ना कहीं ये परिस्थितियाँ खड़ी कर सकता है, तो मानसिक परेशानियों को जन्म दे सकता है। तो इसके लिए क्या करना है, दिव्य योग ध्यान क्रिया, इसका ध्यान रखिएगा। ये थोड़ा शुक्र दूषित यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसको ठीक करना बहुत जरूरी है। इनके बारे में हमने बता दिया है। यहाँ पे देखेंगे तो बृहस्पति आपका ठीक है, थोड़ा शनि की तरफ देख रहा है, परिवार को लेके हल्की चिंताएँ जन्म ले सकती हैं, लेकिन शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में अगर आप काम कर रहे होंगे या काम करने की सोच रहे होंगे तो उन्नति बहुत अच्छी है और आपकी इसमें प्रतिष्ठा भी बहुत सुंदर दिखाई दे रही है। थोड़ा सुबह उठने में आलस्य ज़्यादा रह सकता है, तकलीफ ज़्यादा महसूस हो सकती है और कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ भी रह सकती हैं। ये दो रेखाएँ जैसे ही स्पष्ट और सुंदर होंगी, यश की जबरदस्त प्राप्ति होगी। धन में पुत्र सुख दिखाई दे रहा है, घर में मानी चाहे पुत्री हो चाहे पुत्र हो, कहीं ना कहीं परिवार का सुख दिख रहा है और विपुल संपत्ति का लाभ भी आपको मिलने वाला है। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा।
और जो है मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिरता हासिल होगी। चंद्रमा धीरे धीरे अच्छी स्थिति में आ रहा है, इसके शानदार परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, क्रियाएं दे रहा हूँ केवल ऑडियो के माध्यम से। बाकी मैंने हनुमान चालीसा का जो बोला है, जो भी आपके जीवन में समस्याएं हैं, जो मैंने बताया नहीं है, कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा नहीं, बहुत कुछ दिखाई दे रहा है, कभी मिलूंगा तो बताऊंगा। लेकिन आपको सिर्फ एक चीज़ मैं कह रहा हूँ, आप हनुमान चालीसा के ऊपर एक अपने को वैज्ञानिक मानकर, क्योंकि आपके अंदर जो बुद्धि है, जो चातुर्य है, जो प्रतिभा है, वो बड़ी विलक्षण है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हनुमान जी आपको वो चीज़ देंगे जो हम लोग नहीं दे सकते, जो उपाय हम नहीं दे सकते, जो वो आशीर्वाद देंगे जो अपने पितृ दे सकते हैं केवल। तो माँ हमेशा देना चाहती है आपको। माँ के पास अगर कितना कुछ नहीं भी हो, अगर वो उसको पता है कि मैंने दे सकती हूँ इसको कुछ कहीं से लेकर भी, तो वो जान लगा लेगी, लेकिन आपको लेके देगी। तो इस भाव से समझिएगा आप, वैज्ञानिक ढंग से उस चीज़ को देखिएगा, और जो पंक्ति आपके मन में भीग जाती है, जिसको आप उस तराजू में तोल के जो है रख लेते हैं, तो उसका पाठ करिएगा। वही चीज पूरे जीवन को आपको सकारात्मकता की ओर ले जाएगा और जो चाहोगे वो पाओगे। ऐसी मन स्थिति आपकी हो जाएगी, ऐसी आपके अंदर पावर डेवलप हो जाएंगे। किसी को न पूछने की ज़रूरत है, न हथेली दिखाने की ज़रूरत है, और न आपको जो है जन्म कुंडली दिखाने की ज़रूरत है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। हाँ, एक बात ज़रूर कहूँगा मैं कि अगर आप करते हैं तो निश्चित ही फायदा मिलेगा। अगली वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।